इंग्लिश में सबसे ज़्यादा मुश्किल में डालने वाला, सबसे ज़्यादा कंफ्यूज करने वाला वर्ड के बारे में आज जानेंगे। This is Avin, welcome to my channel Tricks World. इस वीडियो में हम जानेंगे इंग्लिश में सबसे ज़्यादा मुश्किल में डालने वाला और सबसे ज़्यादा कंफ्यूज करने वाला वर्ड के बारे में। वो शब्द है sorry. अगर हमें sorry कहने की नौबत आ गई तो हमें अच्छा नहीं लगता। कुछ लोग अक्सर कहते हुए हम देखते हैं कि मैं किसी भी हालत में sorry नहीं मांगूंगा। तो चलिए आज sorry के बारे में हम डिटेल में जान लेते हैं। क्या है sorry का रियलिटी? क्या sorry कहने से हमारा कद कम हो जाता है या हमारा बहुत बड़ा अपमान हो जाता है? क्या है sorry, इसके बारे में हम डिटेल में समझेंगे। दुनिया के किसी भी डिक्शनरी या विकिपीडिया में अगर हम sorry का मीनिंग ढूंढेंगे तो हमें उसका मीनिंग मिलेगा सैड और डिसअपॉइंटेड। सैड का मतलब होता है दुखी होना, डिसअपॉइंटेड का मतलब होता है मूड ऑफ होना, यानी दुखित होना, अच्छा न लगना, ऐसा होता है। Sorry का मतलब सैड और डिसअपॉइंटेड अगर है, यानी दुखी होना या खेद प्रकट करना अगर है, तो sorry वर्ड यूज़ करने में लोग परेशान क्यों हो जाते हैं, इनकार क्यों करते हैं? चलिए इसके sorry के गलतफहमी के बारे में हम अब जान लेंगे। इसी के साथ अगर कोई, अ, अगर कोई हमसे sorry कहा तो क्या रिप्लाई करना चाहिए, ये भी हम जान लेंगे। 99% लोगों को ऐसा लगता है कि sorry का मतलब माफ़ी मांगना, क्षमा मांगना, लेकिन sorry का मतलब हर बार क्षमा मांगना या माफ़ी मांगना ऐसा नहीं है। माफ़ी मांगने के लिए इंग्लिश में कुछ और लफ्ज़ यानी वर्ड्स है, जैसे कि फॉरगिव। फॉरगिव मीन्स माफ़ करो, मुझे क्षमा करो। फॉरगिव मी यानी मुझे माफ़ करो, मुझे क्षमा करो। लेकिन sorry का मतलब हर बार माफ़ करो या क्षमा करो ऐसा नहीं है। चलिए एक एग्जाम्पल देखते हैं। अगर हम बीमार हैं, हमारे दोस्त हमसे आकर कहते हैं I am sorry to hear that you are suffering from cold. इधर वो अपने से माफ़ी नहीं मांग रहा है, I am sorry to hear यानी वो कह रहा है कि मुझे आप बीमार हो ये सुनकर मुझे बहुत दुख हुआ। कभी-कभी ऐसा हो जाता है क्लास में सर लेट आते हैं और वो कहते हैं I am sorry students. इसका मतलब सर माफ़ी नहीं मांग रहे हैं, सर कह रहे हैं कि मैं देरी से आया, इसके लिए मुझे अच्छा नहीं लगा, मुझे लेट होने से दुख हो रहा है, यानी मुझे अच्छा नहीं लग रहा है। अगर हमने कहा we are very sorry for them, they are in bad condition, इसका मतलब ये होता है कि वो जिस परिस्थिति में है उसे देखकर हमको बुरा लगा। इधर हम उनसे क्षमा नहीं मांग रहे हैं, हम उनसे माफ़ी नहीं मांग रहे हैं। इधर sorry का मतलब ये होता है कि हमें बुरा लगा, हमें दुख हुआ। इन सभी एग्जाम्पल से ये क्लियर हो जाता है कि sorry का मतलब माफ़ी मांगना नहीं है, sorry का मतलब क्षमा करो ऐसा नहीं है। लेकिन हम अक्सर देखते हैं 99% लोग ये समझते हैं sorry का मतलब माफ़ी मांगना या क्षमा मांगना। क्या वो गलत है? नहीं, नहीं, 99% गलतियां नहीं कर सकते हैं, क्योंकि sorry का इनडायरेक्ट मीनिंग यानी sorry का, sorry का हिडन मीनिंग, sorry का भावानुवाद, sorry का मतलब इनडायरेक्टली ऐसा निकलता है कि मुझे माफ़ करो, मुझे क्षमा करो, मुझसे जो गलती हुई है उसे आप कृपया उसे माफ़ करो। Sorry का इनडायरेक्ट मीनिंग माफ़ करो या क्षमा करो कैसे निकलता है उसके बारे में हम अब जान लेंगे। Conversation में बहुत बार ऐसा होता है कि हम word to word exact meaning बिना लेते हुए हम उसका इनर मीनिंग, हिडन मीनिंग लेते हैं। जैसे कि हम, हम किसी से पूछ लेते हैं, यहाँ पे एक बुजुर्ग आदमी रहते थे, वो अब नहीं दिखते, तो वो कहेंगे दो साल पहले ही वो चले गए। इधर चले गए का मतलब हम समझ लेते हैं कि he is no more. Here we do not take exact word to word meaning, we take inner meaning. In the same way sorry का मतलब एग्जैक्ट मीनिंग क्या है? दुखी होना, यानी सैड, डिसअपॉइंटेड, बुरा लगना। उसका इनर मीनिंग क्या निकलता है? उसका इनर मीनिंग ये निकलता है कि अगर मेरे से गलती हुई है तो उसे प्लीज़ एक्सक्यूज़ कर दीजिए, उसको आप भूल जाइए, उसको माफ़ कर दीजिए। वो कैसा देखेंगे। सपोज हमारे से एक गलती हो गई है तो तुरंत हम कहेंगे I am sorry. तो इसका मतलब ये निकलता है, सामने वाला आदमी समझ लेता है कि ये आदमी जो इससे हुआ है उसके बारे में उसे दुख यानी बुरा उसे लग रहा है। तो वो आदमी वो कह रहा है मुझसे जो गलती हो गई उससे मुझे अच्छा नहीं लग रहा, मुझे बुरा लग रहा है, तो वो समझ लेता है कि ये आदमी को अपने किए पर पछतावा हो रहा है। और वो ये भी समझ लेता है कि जिस आदमी को उसके किए पर पछतावा होता है तो वो आदमी जो गलती की है उसे माफ़ करने लायक है, वो क्षमा करने लायक है। इस तरह से sorry का इनडायरेक्ट मीनिंग या इनर मीनिंग, हम कहे हिडन मीनिंग निकलता है, माफ़ करो या क्षमा करो। तो फ्रेंड्स, हमने देख लिया sorry का डिक्शनरी मीनिंग या विकिपीडिया में मीनिंग है सैड और डिसअपॉइंटेड, लेकिन उसका इनडायरेक्ट मीनिंग, जनरल मीनिंग, उसका हिडन मीनिंग, इनडायरेक्ट मीनिंग होता है माफ़ करो या क्षमा करो। 99% लोगों को ये प्रॉब्लम आ जाता है, अगर किसी ने हमसे sorry कह दिया तो हम क्या कहना चाहिए, उसको कैसे रिप्लाई या रिस्पॉन्स देनी चाहिए, इस, इसके बारे में भी बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन है। वो कन्फ्यूजन मैं अब दूर कर देता हूँ। अगर किसी ने अपने गलती के लिए या हमसे sorry कह रहा है तो हम दो रिस्पॉन्स का यूज़ कर सकते हैं। पहला है इट्स ओके, दूसरा है इट्स ऑल राइट। ये दोनों में से एक रिस्पॉन्स इट्स ओके या इट्स ऑल राइट का यूज़ हम sorry कहने के बाद सामने वाले आदमी से कर सकते हैं। अगर छोटी गलती है हम कहेंगे I am sorry, अगर बिग मिस्टेक है हम कहेंगे I am extremely sorry, I am immensely sorry. और आजकल ये भी I am sorry का यूज़ और एक तरीके से आजकल किया जाता है। अगर किसी ने हमको उसका नाम या फ़ोन नंबर बता रहा है, अगर वो फ़ोन नंबर सही तरह से अपने को सुनाई नहीं दिया तो हम प्लीज़ रिपीट ऐसा कभी भी नहीं कहना चाहिए, हमको कहना चाहिए I am sorry, तो वो दोबारा रिपीट करेगा। यानी I am sorry का मतलब ऐसा भी होता है कि प्लीज़ दोबारा रिपीट कीजिए, प्लीज़ दोबारा बताइए। अगर फ़ोन पे किसी का आवाज़ सही तरह से सुनाई नहीं दे रहा तो हम कहेंगे I am sorry, तो वो दोबारा कहेंगे। इस तरह sorry के बहुत सारे मीनिंग सिचुएशन के मुताबिक डिफरेंट सिचुएशन में डिफरेंट मीनिंग निकलता है। तो आज इस वीडियो में इतना ही। This is Avin, please subscribe to my channel, please share the video, press the bell icon and leave a comment. Thankful to YouTube and millions of YouTube.